सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Umesh tech support YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपका नंबर जो है कि अगर ब्लैक लिस्ट में नहीं और फिर भी बिजी बताता है तो आप अपने इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो, ये आज के इस वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ पर अगर सामने वाला बंदा आपको फ़ोन करता है और उसका आपने नंबर ब्लैक लिस्ट में नहीं डाल रखा और फिर भी बिजी बताता है उसको, उसका फ़ोन आपके पास नहीं आता है, या फिर आप किसी और को करते हो और उस बंदे ने आपका नंबर ब्लैक लिस्ट में नहीं डाला फिर भी जब भी आप फ़ोन करते हो तब बिजी बताता है, तो ये जो प्रॉब्लम आ रही है इसको आप कैसे सॉल्व करोगे वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जैसे कि सामने वाला बंदा आपके फ़ोन पे कर फ़ोन कर रहा है और बिज़ी बता रहा है, तो ऐसे में ये सब आपको अपने फ़ोन में करना है। लेकिन अगर आप किसी और के पास फ़ोन करते हो और उसका बार बार बिज़ी बताता है, ठीक है, जब आप कॉल करते हो तो उसको अपने फ़ोन में ये सब कुछ करना होगा जो आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ मैं। तो आपको करना क्या है यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर आ जाना है अपने डायलर में। जैसे आप अपने डायलर में आते हो उसके बाद यहाँ पर आपको आ जाना है तीन बिंदी के ऊपर क्लिक करके, और यहाँ पर आपको आना होगा कॉल सेटिंग के अंदर। कॉल सेटिंग कर, के अंदर आते ही उसके बाद आपको यहाँ पर ब्लॉक हैरेसिंग कॉल्स का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिलते हैं इन सभी को आपको ऑफ कर देना है। ये सब कॉल ब्लॉक करने वाले ऑप्शंस हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे कि जो अननोन नंबर होंगे, यानी कि अगर आपका नंबर जो सामने वाले बंदा आपको फ़ोन कर रहा है जिसका फ़ोन आपके पास नहीं आ पा रहा, अगर उसका आपने नंबर सेव नहीं किया अपने फ़ोन में, अगर फिर भी वो कॉल करेगा, अगर आपने सेव नहीं किया तो भी उसकी कॉल ब्लॉक हो जाएगी जब आप यहाँ पर सेटिंग को ऑन करके रखोगे तो। तो आपको इन सभी को ऑफ कर लेना है। और जिसमें भी दिक्कत आ रही है सिम वन में या सिम टू में, उसी का आपको ये सेटिंग करना है। अगर सिम टू में है आपका सिम कार्ड और उस पर किसी का कॉल नहीं आ पा रहा है तो उसका आपको यहाँ पर इस तरीके से सेटिंग करना है। सेटिंग करने के बाद अब आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर जैसे सिम वन का मैं दिखाता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर ये रहा मेरा टू का। तो इसको सबसे पहले मैं यहाँ से ऑफ करता हूँ और जैसे मैं टू में आता हूँ नीचे की तरफ तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्लॉक अननोन कॉल्स वगैरह यहाँ पर, तो ये सब आपको बंद कर लेना है। बंद करने के बाद अब आपको यहाँ पर जो ब्लैक लिस्ट नंबर्स होते हैं इसके अंदर आपको एक बार क्लिक करके अपने जो भी नंबर आपके ब्लैक लिस्ट में वो एक बार चेक कर लेना है कि कोई वो वाला नंबर आपका ब्लैक लिस्ट में पड़ा तो नहीं, अगर पड़ा है तो आपको उसको यहाँ से डिलीट कर देना है। अब क्या करना है, आपका अगर नंबर यहाँ पर उसका अपने सामने वाले बंदे का आपने नंबर ब्लैक लिस्ट में नहीं डाल रखा है फिर भी उसका आपके पास फ़ोन नहीं आ पा रहा है, ठीक है, उसको बिजी बता रहा है बार बार, तो अब आपको क्या करना है, तो आपको अपने फ़ोन का जो ट्रू कॉलर ऐप होता है इसको ओपन करना है। जैसे आप ट्रू कॉलर ऐप ओपन करते हो और उसके बाद यहाँ पर आपको तीन बिंदी के ऊपर क्लिक कर देना है। तीन बिंदी के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हो उसके बाद फिर आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना और यहाँ पर सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको सेटिंग वाले के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पर आपको ब्लॉक के नाम से एक सेटिंग मिलती है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ब्लॉक वाली सेटिंग के ऊपर क्लिक करते हो, यानी कि जो स्पैमर्स होते हैं वो लोगों का कॉल आपके पास नहीं आएगा, जो स्पैम वगैरह करते रहते हैं उनका नहीं आएगा। जो बहुत ज़्यादा उस नंबर पर रिपोर्ट की गई होगी तो वो नंबर से आपको नहीं कॉल है, इसमें सब कुछ बंद हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा।
इसी तरीके से यहाँ पर ब्लॉक हिडन नंबर्स, जो लोग अपना नंबर छुपा करके कॉल करते हैं किसी एप्लीकेशन के थ्रू वगैरह इस तरीके से, तो उनका भी कॉल आपके पास नहीं आएगा। आप यहाँ पे जब इस सेटिंग को ऑन कर लेते हो, उसके बाद यहाँ पर जो फॉरेनर कंट्रीज़ के होते हैं, जैसे अदर मतलब कंट्रीज़ से आते हैं, मान लो इंडिया के बाहर के अगर नंबर से किसी कोई आपको कॉल करेगा, उसका आपका अगर कॉल ब्लॉक करना तो आप यहाँ पे इस सेटिंग को ऑन कर लो। और उसके बाद यहाँ पर लिख के आ रहा है block numbers not in the phone book, यानी कि आपके जो कॉन्टैक्ट लिस्ट में नंबर हैं सिर्फ उन्हीं का कॉल आएगा और जिसका आपने नंबर सेव नहीं किया उसका कॉल नहीं आएगा। तो ये सब सेटिंग आपको यहाँ से ऑफ कर लेना अगर इनमें से कोई ऑन थी आपकी तो। और उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक लिस्ट वाला जो ऑप्शन है इसके अंदर आना है और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे जिनका नंबर आपने ब्लैक लिस्ट में डाल रखा होगा ट्रू कॉलर में। और एक चीज़ आप ध्यान रखिए, यहाँ पर जो सेटिंग है ये वाली और डायलर की सेटिंग अलग होती है, यानी कि अगर आप यहाँ से इसको बंद करते हो अननोन कॉल्स के लिए, यहाँ से अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो आपके डायलर में वो नहीं दिखेगा, और जो आपने डायलर में ब्लैक लिस्ट में नंबर डाले हैं वो आपको यहाँ पर नंबर नहीं दिखेंगे, और जो आप यहाँ पर ब्लैक लिस्ट में नंबर डालोगे वो आपको डायलर में नहीं देखने के लिए मिलेंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ट्रू कॉलर में ये सेटिंग जरूर चेक करना आके। और अगर आप इसके अलावा कोई third party dialer application use करते हो तो आपको देख लेना है कि उस एप्लीकेशन में इस तरीके की कोई सेटिंग तो आपने नहीं करके रखी है। उसके बाद जैसे आप ये सब कर लेते हो, उसके बाद अब आपको करना क्या है, अब आपको सामने वाले बंदे से बोलना है कि आप दोबारा से कॉल करें, या फिर आप जिसको फ़ोन कर रहे थे जैसे ये सब सेटिंग कर लेते हो फिर आपको कॉल करके ट्राई करना। अगर फिर भी कॉल नहीं लगती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। और दोस्तों मैसेज करने से पहले फॉलो जरूर कर लेना। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कॉमेंट करके ज़रूर बताना।